अलग अलग तरह की बंदूकों का अलग अलग तरह का मेकेनिस्म होता है पर सभी बंदूकें एक ही बेसिक प्रिंसिपल पर काम करती हैं फुली आटोमेटिक बंदूकों से अलग जो की लगातार फायर कर सकती हैं, सेमी आटोमेटिक बंदूकें एक बार टिगर दबाने पर एक ही राउंड फायर करती हैं यह एक 9mm सेमी आटोमेटिक पिस्टॉल है इस वीडियो में हम देखेंगे कि सेमी आटोमेटिक हैंड गंस और पिस्टॉलें कैसे काम करती है यह एक कार्टूस या कार्ट्रिज है इसे मैगजीन में लोड किया जाता है जिसमें स्प्रिंग और फॉलोवर इस पर दवाप बनाए रखते हैं मैगजीन का डिजाइन कुछ इस प्रकार का होता है कि कार्टूस आगे स्लाइड होकर ही बाहर आ सकता है इस मैगजीन को बंदूप में रखा जाता है यहाँ पर बंदूप के अंदर के महत्पून पार्ट्स दिखाए गए है बंदूप को पहली बार फायर करने के लिए रिक्वाइल स्प्रिंग के अगेंस्ट स्लाइडर को हाथ से पीछे खींचा जाता है इसके कारण कई चीज़ें एक साथ होती हैं जिन्हें हम एक एक करके देखेंगे स्लाइडर के मुव्मेंट के कारण हैमर पीछे आता है यह हैमर हैमर स्ट्रेट के जरिए मेन स्प्रिंग से जुड़ा होता है और इसलिए मेन स्प्रिंग को दबा देता है यह सियर है यह हैमर के मुव्मेंट को कंट्रोल करता है जब स्लाइडर पीछे जाता है तब सियर लीफ स्प्रिंग के दबाब में हैमर के साथ इंगेज हो जाता है और हैमर को वापस जाने से रोकता है जब स्लाइडर को छोड़ दिया जाता है तब रिक्वाइल स्प्रिंग के कारण स्लाइडर अपनी पहले वाली स्थिती में चला जाता है जबकि हैमर सियर के कारण अपनी स्थिती में बना रहता है इस प्रक्रिया को कॉकिंग कहते हैं जब स्लाइडर पीछे आता है तो इस पर बने प्रोजेक्शन बैरल को पीछे की ओर धकेलते हैं जिसके कारण बैरल कुछ नीचे हो जाता है और इसलिए अब इसमें कार्टूस आसानी से भरा जा सकता है जब स्लाइडर वापस लौट रहा होता है तो यह एक कार्टूस बैरल में ले जाता है और बैरल को अपनी पहले वाली स्थिती में धकेल देता है अर्टूस का पिछला हिस्सा एक्स्ट्रेक्टर में फंस जाता है जो की स्लाइडर से जुड़ा होता है पिस्टॉल अब फायर करने के लिए तयार है जब ट्रिगर दबाया जाता है सियर डिसकनेक्टर के माध्यम से धकेल दिया जाता है जिसके कारण या हैमर से डिसेंगेज हो जाता है हैमर अफ्री है और मेन स्पिंग के दवाब में यह firing pin जो की slider में fixed होती है से जा टकराता है बदले में यह firing pin कार्टूस के primer पर strike करती है Primer में impact sensitive explosive होता है जो firing pin के टकराने की वज़ा से जल जाता है इसके कारण कार्टूस में रखे powder में आग लग जाती है जिसकी वज़े से बहुत सारी gases पैदा होती है और इस प्रकार बुलेट के पीछे की जगह बेहत high pressure gases से भर जाती है इसलिए बुलेट पर पीछे से पल लगता है जिसके कारण बुलेट बहुत तेज गती के साथ बैरल से बाहर निकलती है बुलेट के बाहर आ जाने पर यह gases atmosphere में चली जाती है और अब यह बुलेट पर कोई बल नहीं लगाती है और बुलेट अपने momentum के कारण आगे बढ़ती जाती है बैरल में कुछ लकीरें और खांचे बने होते हैं जो आगे बढ़ते समय बुलेट को स्थिरता के लिए घुमा देते हैं जाग ऐसें बंदूग पर भी समान और विपरीट बल लगाती हैं पर चूकी बंदूग काफी भारी होती है इसलिए इसका एक्सलेशन बुलेट के मुकाबले काफी कम होता है और इसलिए यह पीछे की तरफ ज्यादा गती प्राप्त नहीं कर पाती है विसफोर्ट की कुछ एनरजी स्लाइडर को पीछे धकेलने में इस्तमाल हो जाती है केस या खोखा स्लाइडर के साथ पीछे आता है और इजेक्टर की मदद से बाहर निकाल दिया जाता है साथी साथ स्लाइडर हैमर को पीछे धकेलता है और बंदूग को अपने आप रिलोड भी कर देता है और अब बंदूग अगला राउंड फायर करने के लिए तयार है ट्रिगर दबाने पर सीधे सीयर पर धका नहीं लगता है सीयर डिसकनेक्टर की मदद से धकेला जाता है जब स्लाइडर पीछे की तरफ जाता है तो इस पर बने स्लोट की मदद से यह डिसकनेक्टर को नीचे की तरफ खिसका देता है अब Trigger और Seer अलग हो गए हैं और इसलिए Trigger दबे होने पर भी Seer Hammer के साथ एंगेज हो सकता है जब Trigger छोड़ दिया जाता है तब Disconnector Leaf Spring के दवाब के कारण Slider के Slot में चला जाता है और अब बंदूग फिर से Fire की जा सकती है Grip Safety बंदूग को अपने आप Fire करने से रोकती है जब बंदूग को हाथ से पकड़ लिया जाता है तब ही Trigger Disconnector के जरिये Seer को Move कर सकता है जब सकता है